Hello friends, welcome back to my channel handmade creative corner. आज मैं आपके लिए बहुत ही खूबसूरत jacket लाई हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी खूबसूरत ये jacket लग रही है, बिल्कुल रेडीमेड लुक इसका लग रहा है। बहुत ही खूबसूरत इसकी डिजाइन है। तो अगर आपको आज का वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिए। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में जो बेल आइकन है, जो घंटी बनी है, उसे ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि अगर मैं कोई नया वीडियो डालूँ तो उसकी notification आपको तुरंत मिल सके। और मेरे वीडियो को अपने फैमिली मेम्बर्स, फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। बहुत ही आसान है jacket बनाना, इसे आप किसी भी साइज में आसानी से बना सकते हैं। तो बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने येलो और ब्लैक कलर की ऊन का यूज़ किया है और फोर एम एम की क्रोशिया से इसे बनाया है। आप इसे किसी भी साइज में बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैं गांठ लगाएंगे और यहाँ पे टोटल हम नब्बे चेन डालेंगे। हमारी जो एक डिज़ाइन है वो नौ चेन में हमारी एक डिज़ाइन बनेगी। तो अगर हमें लंबाई या चौड़ाई जो भी बढ़ानी है तो हम नौ चेन अगर हम बढ़ाना चाहते हैं तो हमें नौ चेन और बढ़ाना पड़ेगा, तो हमारी एक डिज़ाइन उसमें बनेगी। अब हम क्या स्टार्टिंग से हम यहाँ पे आठ चेन छोड़ेंगे और नौवीं चेन में डाल करके हम एक सिंगल क्रोशिया निकालेंगे। स्टार्टिंग में हमें आठ चेन छोड़नी है, चार पाँच छः सात आठ, आठ छोड़ेंगे और नौवीं चेन में क्रोशिया को डालेंगे बिना लूप लिए और एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। हर बार हमें ज्वाइंट करने के बाद हमें पांच चेन बनानी है। इसके बाद हम पांच चेन बनाएंगे, चार पाँच, पांच चेन बनाने के बाद अब हमें यहाँ यहाँ बीच में चार चेन छोड़ेंगे। देखिए हमारी जो डिजाइन बनेगी तो एक बार हमें चार चेन छोड़नी है, दूसरी बार में हमें तीन चेन छोड़नी है, तब हमें ज्वाइंट करना है। ऊपर हमारी पांच पांच चेन सबके बीच में रहेगी। इसको सिंगल क्रोशिया से हमने ज्वाइन किया, फिर हम पांच चेन लेंगे। अब हम यहाँ पे फिर तीन चेन छोड़ेंगे। तीन चेन छोड़ने के बाद चौथी चेन में डाल के हम फिर सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। फिर ऊपर हम पांच चेन लेंगे, और फिर बीच में हमें चार चेन छोड़नी है और पांचवी चेन में डाल के सिंगल क्रोशिया बनाना है। फिर इसके बाद फिर हम ज्वाइन करने के बाद फिर हम पाँच चेन लेंगे और फिर तीन चेन छोड़ के चौथी चेन में सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। इसी तरह से हम पूरे चेन में हम इसी तरह से बना लेंगे। देखिए एक बार हमने चार चेन छोड़ा है, फिर तीन छोड़ा है, फिर चार, फिर तीन, और ऊपर हमारी ये पाँच पाँच चेन ऊपर रहेगी हमारी। इसी तरह से हमें पूरी चेन में हमें इसी तरह से हमें बना लेना है। तो एक एक डिजाइन कंप्लीट करने के लिए हमें पाँच चार नौ चेन की ज़रूरत पड़ेगी। नौ चेन में हमारी एक डिजाइन कंप्लीट होगी। ये देखिए हमने सभी चेन में जो हमने नाइन्टी चेन बनाई थी सभी चेन में हमने ये बना लिया है। इस चेन में हमारी टोटल नौ डिजाइन आएगी। तो ऐसे में एट्टी नाइन चेन की ज़रूरत है, हमने एक चेन हमने एक्स्ट्रा ली ले रखी है। लास्ट में फिर चौथी चेन में डाल के फिर हम इसको लास्ट में हम इसको डबल क्रोशिया से जोड़ेंगे। जब लास्ट में आएंगे तो तीन चेन छोड़ने के बाद चौथी चेन में हम इसको डबल क्रोशिया से हमें यहाँ जोड़ना है। हम यहाँ पे हम एक चेन लेके टर्न हो जाएंगे। जब भी हम टर्न होंगे तो हमें स्टार्टिंग एक चेन लेके हमें टर्न होना है, फिर हमें वहाँ पे सेम गैप में फर्स्ट वाले गैप में हमें एक डबल क्रोशिया बनानी है। और फिर हम यहाँ पे दो चेन बनाएंगे। डबल क्रोशिया बनाने के बाद हम दो चेन बनाएंगे और ये नेक्स्ट गैप में हम डाल करके यहाँ पे हमें नाइन डबल क्रोशिया निकालनी है। जो हमारा ये गैप है चार चेन वाली हमारी ये गैप पड़ेगी, इसमें हम नाइन डबल क्रोशिया निकालेंगे। नौ डबल क्रोशिया हमें इसमें निकालना है। बहुत ही आसान है बनाना ये। जब आप एक बार बनाना स्टार्ट करेंगे तो आपको खुद ही समझ में आ जाएगा और आसानी से बनता चला जाएगा। इसका लुक भी बहुत खूबसूरत आता है फ्रेंड्स। प्लीज़ फ्रेंड्स आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताया कीजिए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर आप कोई सजेशन देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख करके मुझे बता दीजिए। देखिए हमने इसमें नाइन डबल क्रोशिया बना ली है। अब जो हमारी नेक्स्ट गैप आएगी यानी तीन चेन वाली जो हमारी गैप है उसमें हम इसको डाल के सिंगल क्रोशिया से इस तरह से हम जोड़ेंगे।
फिर नेक्स्ट वाली गैप में तो एक गैप हमें स्किप करना है, उसको सिंगल क्रोशिया से उसमें जोड़ना है और नेक्स्ट वाली गैप में हमें फिर नौ डबल क्रोशिया बनानी है। इसी तरह से हम पूरे चेन में फर्स्ट रो में इसी तरह से हम कंप्लीट करेंगे। नाइन डबल क्रोशिया बनानी है एक गैप में, दूसरे गैप को हम सिंगल क्रोशिया से हम उसमें जोड़ेंगे, फिर नेक्स्ट गैप में फिर नौ नौ डबल क्रोशिया हम बनाएंगे। देखिए नौ डबल क्रोशिया हमने बना लिया। फिर नेक्स्ट गैप में डाल करके हम इसको सिंगल क्रोशिया से जोड़ देंगे। इसी तरह से हम ये रो कंप्लीट करेंगे। इसी तरह से हम सभी चेनें बना लेंगे। देखिए इसका इस तरह से लुक आएगा, इसका इस तरह से। देखिए हमने सभी चेनें में बना के हमने तैयार कर लिया है। टोटल हमारी ये नौ डिजाइन बनके तैयार हुई है। चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ डिजाइन हमारी इस तरह के बनके तैयार हुई है। जब हम लास्ट में आएंगे तो हमने स्टार्टिंग में जो हमने आठ चेन छोड़ी थी और नौवीं चेन में हमने डाल के सिंगल क्रोशिया बनाया था, तो इस अब हम यहाँ पे हम तीन चेन छोड़ेंगे, दो चेन लेंगे और लेने के बाद हम तीन चेन नीचे छोड़ेंगे। देखिए ऊपर हमने दो चेन लिया है, फिर नीचे तीन चेन छोड़ के चौथी चेन में डबल क्रोशिया से हम इसको अटैच करेंगे। यहाँ पे एक डबल क्रोशिया बनाएंगे लास्ट में, फिर एक चेन लेंगे, टर्न हो जाएंगे, फिर फर्स्ट वाली गैप में डाल के एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर हम दो चेन लेंगे यहाँ पे। अब इस रो में हमें जो हमने नीचे नौ डबल क्रोशिया वाली डिजाइन बनाई है, सबके ऊपर हमें सात सात डबल क्रोशिया बनानी है और हर डबल क्रोशिया के बीच में हमें एक एक चेन लेना है। इसी तरह से हमें पूरी रो कंप्लीट करनी है। अब देखिए हमें यहाँ क्या करना है, हम फर्स्ट वाली गैप को स्किप करेंगे और दूसरे वाली गैप में डाल के एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए दो ऊपर हमारी चेन आ रही है, उसमें हमें डाल के बनाना है। फिर हम एक चेन लेंगे, फिर नेक्स्ट वाली में डाल के हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक चेन लेंगे, फिर उसके नेक्स्ट में डाल के एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। इससे टोटल हमें यहाँ पे सात डबल क्रोशिया बनानी है। नीचे में नाइन नौ डबल क्रोशिया थी, ऊपर हम सात डबल क्रोशिया बनाएंगे। पहले वाली गैप को हम स्किप करेंगे, दूसरे गैप से हम बनाना स्टार्ट करेंगे।
बीच में हमें एक चेन लेनी है, हर गैप में हम डाल के बनाएंगे और बीच में एक चेन लेते जाएंगे। लेकिन फर्स्ट गैप को स्किप किया है और एक डबल क्रोशिया, फिर एक चेन, फिर एक डबल क्रोशिया, सभी गैप में बना ली है। ये देखिए लास्ट में तक हमने बनाया, सात डबल क्रोशिया हमारे यहाँ बन गई है। देखिए इस तरह से आएगा इसका लुक। जहाँ पे ज्वाइंट किया है हमने अब उसको हम छोड़ेंगे और यहाँ से हम ये जो ज्वाइंट किया उसको छोड़ के जो जहाँ से हमने स्टार्टिंग की थी फर्स्ट वाले गैप को हम स्किप करके उसके नेक्स्ट वाले गैप में डाल के हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। जब नौ डबल क्रोशिया स्टार्ट हुई है तो पहली वाली डबल क्रोशिया को हम स्किप करेंगे और दूसरे वाली डबल क्रोशिया से हम स्टार्ट करेंगे फिर बनाना। देखिए ये जो ज्वाइंट है उसको हम छोड़ देंगे। फर्स्ट डबल क्रोशिया हमारी ये रही, उसको हमने छोड़ा, दूसरी गैप में डाल के डबल क्रोशिया बनाए, फिर एक चेन, फिर नेक्स्ट में डाल के फिर एक डबल क्रोशिया, फिर एक चेन। इसी तरह से हम टोटल सात डबल क्रोशिया बनाएंगे यहाँ भी। तो हमें हर जो हमारे आगे जो भी डिजाइन आएगी इसमें इसी तरह से बनाना है। जो नौ डबल क्रोशिया हमारे बने हुए कि फर्स्ट गैप को स्किप करना है और बाकी में हमें सात डबल क्रोशिया बनानी है और बीच में एक एक चेन लेना है। तो पूरी रो हम इसी तरह से कंप्लीट करेंगे। फिर यहाँ पे ये हमारा जॉइंट वाला है, उसके आगे एक गैप हम एक छोड़ेंगे और दूसरी गैप में डाल करके हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसी तरह से हम सब में बना लेंगे। सात सात डबल क्रोशिया में सब में बनाना है। इस तरह से इसका लुक आएगा। पूरी रो हमने कंप्लीट कर लिया। लास्ट में जब हम आएंगे तो हम फिर दो चेन लेंगे और नीचे जो हमने डबल क्रोशिया बनाई है उसमें डाल करके एक डबल क्रोशिया निकालेंगे। ये हमारी दूसरी रो हमारी कंप्लीट हो गई। हम एक चेन लेके टर्न हो जाएंगे और यहाँ पे अब हम एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। अभी तक हम डबल क्रोशिया बना रहे थे क्योंकि यहाँ पे हमें पूरी रो हमें सिंगल क्रोशिया से बुननी है, इसलिए हम यहाँ पे एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे स्टार्टिंग में।
जहाँ पे हमें डबल क्रोशिया से रो बुननी थी वहाँ हमने डबल क्रोशिया से स्टार्ट किया था स्टार्टिंग। एक सिंगल क्रोशिया बनाने के बाद अब हम यहाँ पे दो चेन बनाएंगे। ये फर्स्ट वाले में इसको डाल के सिंगल क्रोशिया से हम जोड़ देंगे। दो चेन बनाने के बाद फर्स्ट वाला जो गैप है उसमें डाल के हम सिंगल क्रोशिया से जोड़ेंगे। फिर हम तीन चेन बनाएंगे, फिर नेक्स्ट में डाल के सिंगल क्रोशिया से जोड़ देंगे। फिर तीन चेन बनाएंगे, फिर नेक्स्ट में डाल के हम सिंगल क्रोशिया से जोड़ेंगे। इसी तरह जो भी नेक्स्ट गैप में हम तीन तीन चेन बना के जोड़ते आएंगे। तो, तो यहाँ पे हमारे टोटल पाँच ये गोल उभार से हमारे पांच बन जाएगा। तीन चेन बनाना है, फिर नेक्स्ट में डाल के हमें जोड़ देना है। देखिए एक दो तीन चार पाँच, ये टोटल हमारी पांच इस तरह की डिजाइन बनेगी ऊपर। फिर यहाँ पे हम जो फर्स्ट वाला गैप होगा उसमें डाल के नेक्स्ट में हम सिंगल क्रोशिया से जोड़ेंगे, फिर तीन चेन बनाएंगे और फिर नेक्स्ट वाले गैप में डाल के सिंगल क्रोशिया से जोड़ देंगे, फिर तीन चेन बनाएंगे, फिर नेक्स्ट गैप में डाल के फिर सिंगल क्रोशिया से जोड़ेंगे। इसी तरह से यहाँ पे हम सभी गैप में तीन तीन चेन बना के सिंगल क्रोशिया से जोड़ लेंगे। तो ऊपर हमारे पांच डिजाइन हमारी ऊपर बन जाएगी चेन की, तीन तीन चेन की जो है उभरी हुई हमारी पांच डिजाइन इस तरह से बन जाएगी। एक दो तीन चार पाँच, लास्ट चेन तक हम बना लेंगे। फिर इसके फर्स्ट वाले गैप में बीच वाले को हम गैप को स्किप करेंगे और फर्स्ट वाला जो उधर वाला गैप है उसमें डाल के हम सिंगल क्रोशिया से जोड़ देंगे। इसी तरह से हम सभी में बना लेंगे। देखिए इस तरह से इसका लुक आएगा, ये बन के इस तरह से आएगा। जब हम लास्ट में पहुंचेंगे तो पांच डिजाइन बनाने के बाद हम दो चेन बनाएंगे। जैसे स्टार्टिंग हमने दो चेन बनाया था और फिर इसको लास्ट में जो नीचे डबल क्रोशिया है उसमें सिंगल क्रोशिया से हम इसको जोड़ देंगे। जोड़ने के बाद हम एक चेन लेंगे
और टर्न हो जाएंगे। अब हम यहाँ पे फिर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे फर्स्ट गैप में।
और ऐसे फिर से हमें यही पूरी डिजाइन है फिर से रिपीट करनी है। फिर हम यहाँ पे पांच चेन लेंगे डबल क्रोशिया बनाने के बाद। जो फर्स्ट वाला हमारा ये है इसको हम स्किप करेंगे। जब हमने पांच बनाया उसमें फर्स्ट वाले को स्किप करेंगे, दूसरे वाले हम डाल के सिंगल क्रोशिया से जोड़ देंगे। फिर हम पांच चेन बनाएंगे, फिर एक स्किप करेंगे और फिर चौथे वाले में डाल के हम इसको सिंगल क्रोशिया से जोड़ देंगे। फिर पांच चेन बनाएंगे और नीचे पांचवें गैप को हम स्किप करेंगे और दूसरे वाले में हम फर्स्ट वाले को स्किप करेंगे और दूसरे में डाल के हम सिंगल क्रोशिया से जोड़ देंगे। देखिए इस तरह से उधर का लास्ट वाला स्किप करेंगे उधर का फर्स्ट वाला स्किप करेंगे। फिर पांच चेन बनाएंगे, फिर एक स्किप करेंगे और ये तीसरे वाले में इसको स्लिप स्टिच से सिंगल क्रोशिया से जोड़ देंगे। फिर लास्ट स्किप करना है उधर का फर्स्ट वाला स्किप करना है। और पांच पांच चेन बना के हम सिंगल क्रोशिया से जोड़ते जाएंगे। इसी तरह से हम पूरी रो कंप्लीट कर लेंगे। तो ये देखिए हमने पूरी रो हमने कंप्लीट कर ली है। इस तरह से इसका लुक आएगा, बहुत ही खूबसूरत इसका लुक आ रहा है। ये देखिए ये लास्ट वाली हमने ये स्किप की है, इधर की फर्स्ट वाली। उसके बाद हमने इसको ज्वाइन किया है, फिर एक स्किप किया है, फिर दूसरे में सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन किया है। जब हम लास्ट में पहुंचेंगे फिर हम पांच चेन बनाएंगे और यहाँ पे हम जब हमारी सिंगल क्रोशिया बनी है लास्ट में उसमें हम इसको डबल क्रोशिया से हम इसको जोड़ देंगे। जैसे हमने स्टार्टिंग में डबल क्रोशिया बना के फिर पांच चेन बनाई थी, वैसे लास्ट में यहाँ पांच चेन बना के फिर हम डबल क्रोशिया से जोड़ेंगे। देखिए इस तरह से। अब यहाँ पे फिर हम एक चेन बनाएंगे और टर्न हो जाएंगे। फिर सेम फर्स्ट वाले में डाल करके हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर दो चेन बनाएंगे। अब जैसे हमने स्टार्ट किया था शुरू से वैसे ही फिर से हमें स्टार्ट करना है, यानी कि फर्स्ट वाला जो हमारा एक गैप आएगा पांच चेन वाला, उसमें हमें नाइन डबल क्रोशिया बनानी है और जो दूसरा वाला गैप आएगा उसमें हमें सिंगल क्रोशिया से जोड़ना है। फिर नेक्स्ट गैप में फिर नाइन डबल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट गैप को सिंगल क्रोशिया से जोड़ना है। इसी तरह से करके हमें ये रो कंप्लीट करनी है। फिर दूसरी रो में हमें सेवन डबल क्रोशिया बनानी है। हर डबल क्रोशिया के बाद के बाद हमें एक चेन लेना है, फिर एक डबल क्रोशिया बनानी है। इसी तरह से सेवन डबल क्रोशिया सब में हम बना लेंगे। और उसके नेक्स्ट में हमें तीन तीन चेन लेके हर गैप में हमें जोड़ना है, पांच बार हमें निकालना है उसको। कि इस तरह से जैसे हमने यहाँ नीचे बनाया है सेम वही पैटर्न फिर से हमें फॉलो करना है।
देखिए यहाँ बीच में हम यहाँ पे बनाएंगे नाइन डबल क्रोशिया और जो बीच वाला आएगा वहाँ पे हम इसको जोड़ेंगे। इस तरह से बनता चला जाएगा हमारा ऊपर। ये देखिए हमने एक तरफ का साइड पार्ट हमने ये बना के तैयार किया है। इसमें टोटल हमने फाइव रो बनाई है। टोटल हमने पांच रो बनाया है। देखिए एक दो तीन चार पाँच, टोटल पांच रो हमने बनाया है इसमें। तो ये आप अपने आ, ये फ्रंट का एक एक साइड का पार्ट है, तो आप आ, किसी भी अपने jacket की लंबाई आ, आगे की चौड़ाई नाप करके उसी हिसाब से आप रो बना लीजिए। हम आगे यहाँ ब्लैक कलर से लगभग एक अंगुल का यहाँ बॉर्डर ही बनाएंगे आगे फ्रंट पे। इस तरह से देखिए दोनों साइड का ये हमने बनाया है। इस तरह से इसका लुक आएगा। हम इसे ऐसे लंबाई में जोड़ेंगे, आप चाहे तो इसे सीधा ऐसे चौड़ाई में भी आप इसे जोड़ करके बना सकते हैं। चौड़ाई में आप जोड़ेंगे तो आपकी ये दो, दो चार या फाइव डिजाइन में आपकी आगे की चौड़ाई हो जाएगी। और लंबाई में जोड़ रहे हैं तो आपको इस तरह से जोड़ना है, तो आपको नौ डिजाइन बनानी पड़ेगी। या अपनी लंबाई के हिसाब से आप जितना लंबा बनाना चाहते हैं उस हिसाब से बना सकते हैं। तो इस तरह से हमने बना लिया है। आप जिसकी, जिसके लिए भी साइज बना रहे हैं उसके आगे फ्रंट साइड की चौड़ाई लेकर के आप उसी हिसाब से दोनों पार्ट आप तैयार कर लीजिए। इस तरह से का पीछे का पार्ट हमने इस तरह से लंबाई में, चौड़ाई में इस तरह से जोड़ा है और ये आगे का हम इस तरह से लंबा लंबा जोड़ेंगे इसको ऐसे। ये देखिए हमने आगे की साइड के दोनों पार्ट बना लिए हैं। फाइव फाइव रो दोनों में है। अब हम आपको नेक्स्ट वीडियो में पीछे का पार्ट बना बनाना बताएंगे और इसको जोड़ना बताएंगे और बॉर्डर बनाना बताएंगे। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.